त्रिदिशनली गूगल एडवर्स हम किसलिए यूज़ करते थे सर्च एड्स और दिस्प्ले अड्स के लिए और अब यूट्यूब के ओपर वीडियो एड्स चलाने के लिए भी आप एडवर्स ही का इस्तमाल करते हैं लेकिन गूगल ने एडवर्स सॉफ्ट्रे में एडवर्स के प्लैटफॉर्म के अंदर ट्रू व्यू नाम का एक पॉर्शन इंट्रिद्यूस करवा दिया है कि जिसको आप यूज़ करते हैं यूट्यूब के ओपर एड्स चलाने के लिए इस ट्रू व्यू नाम के पॉर्शन को हम डीटेल में डिसकस करेंगे जब मैं आपको सॉफ्ट्रे सिखा हूंगा लेकिन अभी हम थोड़ी सी बात करते हैं कि ये ट्रू व्यू किस-किस तरह की वीडियो एड्स की आप्शन आपको देता है और किस-किस तरह की वीडियो एड्स जो हैं वो आप यूट्यूब के प्लैटफॉंग के ओपर चला सकते हैं आईए ज़र उसको पर थोड़ी सी नजर डालते हैं सबसे पहले आपने कभी कबार जब वीडियो देख रहे हैं तो देखा होगा कि आपकी जो राइट साइड के ओपर जो वीडियो की लिस्ट आरी होती है वे होती है Suggestive वीडियो जानी के आपके क्रिक जोडियो कशुधे हैं तो आपके सीधे हाथ पर भी जो वीडियो अपयर हो रही है वो क्रिक जोडियो के हमाएं एक ऐसा वीडियो का link होता मेन पनक देखक हुए रिक होता है तो कुछ ऐसी advertisement आपने feel किया होगा कि आती है कि जो आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले ये वीडियो के दर्मयान में चलना शुरू हो जाती है कभी कभार उस पे skip ad का button भी होता है लेकिन कभी कभार वो बड़ी annoying किसम की होती है और skip ad का button नहीं होता है तो आपको पूरी की पूरी ad देखनी पड़ती है इस तरह की भी ads आपको YouTube पे मिल रही होती है पर तीसे किसम की और बड़ी interesting किसम की ads जो आप देखते हैं वो है search की ads यानि कि आपने कोई चीश सर्च की और search करने के बाद आपके सामने वीडियो की लिस्ट खुल गई उस लिस्ट में एक ऐसी वीडियो भी आप देखेंगे कि जो छुपी भी होती है दिर्मयान में वो होती है ad जो YouTube या true view आपको search के उस particular portion के अंदर दिखा रहा होता है तो दोस्तों इन तीनों किसम की ads को तीन different किसम के नाम देता है true view यह ज़्यादा मुक्तलिफ नहीं है सवाए एक particular ad की type के सबसे पहले type of ad जो है उसको YouTube या true view कहता है display ads यह वही ads हैं जो आपके right side पे suggestive videos के अंदर अपीर हो रही होती है आपको पता तो होता है कि यह actually ad है क्योंको उसके आगे orange से ad लिखावा होता है लेकिन यह अपीर हो रही होती है उन तमाम videos के अंदर जो suggest की वी होती है YouTube ने while you're watching a video second किसम की ads जो है उसको true view कहता है search ads यह वो वली ads है जब आपने कोई चीज सर्च की और यह video pop up होगी दिनमयान में उस list के अंदर जो list आप view कर रहे है इसकी conversion rate भी बड़ी मज़े की होती है आगे चलके मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा और तीसे किसम की ad जिसे हम ज़्यादातर हमारी वक्फियत है वो है in stream ad यानि के while you are streaming a video there is an advertisement which is being played टीवी की तरह ही उसको आप skip कर सकते हैं या उसको आप skip नहीं कर सकते है दोनों options के अंदर available होती है तो ये तीन तरीकी की ads है जो आपको true view प्रोवाइड करता है और इनी तीन ads के अंदर से आपने अपनी मर्जी और अपनी particular requirement को देखते वे ads बनानी है जो भी client आपको दे रहा है अब जब आगे चलके देखते हैं देखते हैं कि display ads का फाइदा क्या है सबसे पहले तो display ads जो है जिसमा मैंने पहले बताया है कि ज़्यादता right side पे अपीर हो रही होती है thumbnail form में होती है बिलकुल वीडियो ही लग रही होती है पिक्चर होती है साथ उसके text लिखावा होता है uploader का नाम भी लिखावा होता है लेकिन सिर्फ एक चीज़ होती ही जो बता रही होती है वही orange color का add का text उसके अलावा आपको click करना पड़ता है उस particular video को view करने के लिए और last के अंदर इसका जो conversion rate है वह काफी ज़्यादा हाई होता है क्यों conversion rate हाई होता है मैं आप से सवाल पूछता हूँ क्या reason है कि मैं ये कह रहा हूँ कि इस तरह की जो ads होती है उसके ओपर user ज्यादा click करेगा उसके वज़ाई ये है कि आप उसी तरह की मिलती जलती ad ये मिलती जलती वीडियो आप देख रहे है तो जब आपके right side पे वह ad नजर आएगी तो chances हैं कि आप उस ad के ओपर ये वीडियो के ओपर click करेंगे दूसरी जो ads है search ads उसके ओपर थोड़ी सी नजर डालते है ये ads appear हो रही है search के अंदर जैसा मैंने पहले बताया दोबारा thumbnail form के अंदर ही होती है ये details लिखे होती है बिलकुल आपको normal video लगेगी और ये भी high conversion rate के अंदर शुमार होती है और इनकी conversion rate display ad से भी ज्यादा है क्योंकि जब आपको चीज टाइप करते हैं तो टाइप करने के पास जो वीडियो आपके सामने भीर हो रहती है उनमें सब वीडियो चूज करते है कि मुझे कौन सी वीडियो देखनी है अपने उस subject के बारे में तो chances are कि you will click on that particular ad तो इसी विचा से इसकी conversion rate ज्याद है और तीसे नमबर के ओपर आती है हमारे पास in stream ad ये skippable भी है और non skippable भी है यानि कि आप इसको skip भी कर सकते हैं पांच सेकिंड के बाद और कई ऐसी ads हैं कि जो skip आप नहीं कर सकते हैं आपको वो ad पूरी के पूरी देखनी पड़ती है और ये एक TV की तरह का feel दे रहा होता है पाक्सान में हम लोग बड़े लखी हैं अभी हम जब वीडियोस देख रहे होते हैं तो ज्यादा तर हमारे जो वीडियोस के सामने ads है वो appear नहीं हो रही होती लेकिन अगर आप North American region में चले जाएं और वहाँ YouTube देखें तो 30 सेकंड की वीडियो देखने के लिए भी आपको अकसर non-skippable ads देखनी पड़ती है जो at times become very very annoying तो दोस्तों ये तमाम information आप जहन में रखें ये तीनों टाइप्स बड़ी ज़रूरी है कि आपको पता हो ताकि next time जब client आपको video ad का project दे रहा है तो आपको ये पता हो कि मैंने या वो search में डालनी है display में डालनी है या stream और in stream ad को use करते हुए उस ad को मैंने disseminate करना है और logo तक पहुचाने है